ठीक है ना। मतलब अगर मैं रिप्रेजेंटेशन ऑफ एंट्रीज की बात करूं तो वो तीन तरीके से होता है। एक अनग्रुप्ड, अनग्रुप्ड मतलब जिसमें सारी एंट्रीज डिस्क्रीट फॉर्म में दी होंगी कि भाई पहली एंट्री वन, दूसरी एंट्री टू, फिर थ्री, फिर फोर, ऐसे करके नंबर ऑफ एंट्रीज दी होंगी। ग्रुप्ड एंट्रीज में क्या होता है <coughs> कि कोई भी एंट्री उसकी फ्रीक्वेंसी पे दी होगी, मतलब जैसे एक एंट्री टू है वो फाइव टाइम्स है, एक एंट्री थ्री है वो थ्री टाइम्स है, एक एंट्री सेवन है वो वन टाइम्स है। तो मतलब ये एंट्री का अनग्रुप्ड वे हो गया। और इसी को अगर आप ग्रुप में करके कर दो, मतलब हर एंट्री की फ्रीक्वेंसी बता दो, that is X I and F I, तो उसे हम ग्रुप एंट्री कहते हैं, यानी that is group data representation. फिर एक डाटा रिप्रेजेंटेशन होता है class wise. Class wise data representation का मतलब एक क्लास बनाई जाती है जिसमें उसकी अपर सॉरी अपर और लोअर लिमिट होती है। जैसे जीरो से टेन, टेन से ट्वेंटी, ट्वेंटी से थर्टी, थर्टी से forty. Zero is lower limit, ten is upper limit for this section, ten is lower limit, twenty is upper limit. अब क्या है, आपके पास बहुत सारी एंट्रीज गिवन है, उन सारी एंट्रीज की फ्रीक्वेंसी आप लिखते हैं। मतलब जीरो से टेन के बीच में तीन एंट्री है, टेन से ट्वेंटी के बीच में फोर एंट्रीज हैं, ट्वेंटी से थर्टी के बीच में टू एंट्रीज हैं, थर्टी से फोर्टी के बीच में थ्री एंट्रीज हैं। That is representation of data in class wise, that is representation data in group wise, that is ungroup data. तो कोई भी स्टैट्स में डाटा रिप्रेजेंटेशन होगा तो इन तीनों में से ही किसी एक फॉर्म में होगा, है ना। अब एक रिप्रेजेंटेशन पाई चार्ट का भी होता है कि आप अपने डाटा को पाई चार्ट में रिप्रेजेंट करते हैं, मतलब एक रिप्रेजेंटेशन पाई चार्ट का भी होता है, है ना। वैसे तो रिप्रेजेंटेशन बार्स में भी होता है, बट एक पाई चार्ट भी होता है जिसमें आप अपने डाटा को पाई चार्ट में रिप्रेजेंट करते हैं। मतलब एक सर्कल बनाते हैं, उस सर्कल के हिसाब से आप दिखाते हैं कि भाई इतने एंट्रीज डाटा ए की हैं, इतनी एंट्रीज डाटा बी की हैं, डाटा बी टाइप, इतनी एंट्रीज डाटा सी टाइप, इतनी एंट्रीज डाटा ई टाइप, इतनी एंट्रीज डाटा एफ टाइप, इतनी एंट्रीज डाटा जी टाइप, ऐसे करके। तो वो सारी एंट्रीज आप अलग-अलग सेक्शन, अलग-अलग कलर्स में दिखाते हैं अपने पाई चार्ट में। That is entries of data pie chart के हिसाब से वो सारी एंट्रीज होती हैं। समझ रहे हैं कि नहीं? बोलिए भाई, कोई कंफ्यूजन आ रहा हो तो बताइए। तो ये बात हो गई कि आप अपने डाटा को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं। क्लियर हुआ यहाँ तक सब? हम्म, चलिए, तो मीन का मतलब होता है कि सारी एंट्रीज का आप सम करिए और टोटल नंबर ऑफ एंट्रीज से डिवाइड कर दीजिए, तो आपको हमेशा मीन मिल जाएगा। मतलब जितनी भी डाटा एंट्रीज आपके सामने है सबका सम कर दीजिए और टोटल एंट्रीज से डिवाइड कर दीजिए, तो आपको मीन मिल जाएगा। अगर आपकी डाटा एंट्रीज फ्रीक्वेंसी में है तो हर एंट्रीज को उसकी फ्रीक्वेंसी से मल्टीप्लाई कर दीजिए और सबको ऐड कर दीजिए और टोटल क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी से डिवाइड कर दीजिए, तो भी आपको मीन मिल जाएगा। अगर आपकी एंट्रीज ग्रुप वाइज है, अगर आपकी एंट्रीज कैसे हैं, ग्रुप वाइज हैं, मतलब जीरो से टेन, मतलब क्लास वाइज है, ये आपको क्लास दी हुई है और उसमें आपको दिया हुआ है कि कितनी फ्रीक्वेंसी है। तो जीरो से टेन, टेन से ट्वेंटी, ट्वेंटी से थर्टी, थर्टी से फोर्टी, ऐसे करके आपको सारी फ्रीक्वेंसीज की एंट्री दी हुई है, F one, F two, F three, F four. तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इन सारी क्लास का मिड निकालते हैं। तो हम यहाँ पर एक अपनी डाटा एंट्री तैयार करते हैं, that is called X I. उसमें क्या करते हैं, इसका मिड निकालते हैं, that is lower limit plus upper limit by two, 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 और फिर इसमें सीधा रिजल्ट लगा देते हैं एक्स बार निकालने के लिए sigma F I into X I by cumulative frequency F I. किसी भी सिचुएशन में मीन निकालने के ये तरीके होते हैं। अब जिस भी टाइप का डाटा एंट्री आपके सामने दिया होगा उस सिचुएशन में आप इस तरह के रिजल्ट को यूज करके मीन निकालेंगे। अल्टीमेटली काम एकदम सिंपल है, सारी एंट्रीज का sum divided by total entries, सारी एंट्रीज का sum divided by total entries. यहाँ भी भाई हर क्लास में मतलब जीरो से टेन के बीच में कितनी एंट्रीज हैं, टेन से ट्वेंटी, भाई इसमें तो ये पता है कितनी एंट्रीज आ रही हैं। तो हमने क्या किया, सारे, क्योंकि हमें मीन निकालना है ना, मीन मतलब मिड, तो हमने क्या किया अपनी क्लास में अपर और लोअर लिमिट जोड़ के हर क्लास का मिड निकाल लिया और उसको फ्रीक्वेंसी से मल्टीप्लाई करके टोटल क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी से डिवाइड कर दिया, तो वहां से आपको हर बार मीन निकल आएगा। तो किसी भी सिचुएशन में आपको मीन अगर निकालना है <clears throat> तो उसके लिए ये काम आप आराम से इजीली कर लेंगे कि अगर आपने ये कहा कि एक्स बार जो है वो आपकी एंट्रीज का मीन है और आपने मीन डेविएशन निकाला, तो सारे मीन डेविएशन का जो क्यूमुलेटिव सम होता है वो हमेशा जीरो होता है। मतलब sum of mean deviation is equal to zero. Obviously जो एंट्रीज मीन से छोटी होंगी उनका डेविएशन निगेटिव आएगा और जो एंट्रीज मीन से बड़ी होंगी उनका डेविएशन उतना ही पॉजिटिव आएगा, तो दोनों का क्यूमुलेटिव सम हमेशा क्या आ जाएगा, जीरो। सही है। तो deviation about the mean, cumulative sum of deviation about the mean is always equal to zero. ये पहला रिजल्ट है कि डेविएशन मीन के अबाउट अगर आप निकालो और उसका सम कर दो तो वो सम हमेशा जीरो आता है। दूसरा, अगर आपको सारी एंट्रीज पता है और आपने उन सारी एंट्रीज को किसी क्वांटिटी से इंक्रीज किया या सारी एंट्रीज में किसी क्वांटिटी को मल्टीप्लाई किया या सारी एंट्रीज में किसी क्वांटिटी को डिवाइड किया, तो आपका जो नया मीन आएगा वो पुराने मीन में वही क्वांटिटी ऐड या सब्ट्रैक्ट हो जाएगी, पुराने मीन में वही क्वांटिटी मल्टीप्लाई हो जाएगी और पुराने मीन में वही क्वांटिटी डिवाइड हो जाएगी। मतलब अगर आपने अपनी सारी एंट्रीज को किसी कांस्टेंट से इंक्रीज किया, डिक्रीज किया, मल्टीप्लाई किया, डिवाइड किया, तो आपका मीन भी उसी क्वांटिटी से ऐड सब्ट्रैक्ट मल्टीप्लाई या डिवाइड हो जाता है। क्यों? क्योंकि भाई आप एक्स आई निकाल मतलब मीन निकालने के लिए सारी एंट्रीज का सम करते हैं, तो यानी कि वो डी भी उतने ही टाइम्स ऐड हो जाएगा, उतने ही टाइम सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, वो डी भी उतने ही एंट्रीज में मल्टीप्लाई होकर कॉमन आ जाएगा, वो डी उतनी एंट्रीज में डिवाइड होकर भी कॉमन आ जाएगा, तो उसका सेम इफेक्ट आपके मीन पे पड़ेगा। यानी सारी एंट्रीज में अगर आप कोई कांस्टेंट ऐड सब्ट्रैक्ट मल्टीप्लाई या डिवाइड कर देंगे तो आपके मीन में भी वही सेम कांस्टेंट ऐड सब्ट्रैक्ट या मल्टीप्लाई डिवाइड हो जाएगा। थर्ड कॉन्सेप्ट, अगर आपको दो एंट्री बॉक्स दिए हुए हैं, पहले बॉक्स का मीन एक्स वन बार है, दूसरे बॉक्स का मीन एक्स टू बार है, पहले में टोटल एंट्रीज एन वन है, दूसरे में टोटल एंट्रीज एन टू है, है ना। कई बार एंट्रीज फ्रीक्वेंसी के सम के फॉर्म में दी जाती है तो उसमें आप क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी एफ आई निकालते हैं, उसका भी मतलब एन वन ही होता है। तो जो दोनों को कंबाइन करके नया बॉक्स बनेगा, यानी नई डाटा एंट्री बनेगी, उसका जो मीन होगा वो होगा N one X one bar, ये टोटल इसका सम आएगा, plus N two X two bar, ये टोटल सम आ जाएगा, और डिवाइडेड बाई टोटल नंबर्स मतलब N one plus N two. क्या है मेरी बात समझ में आ रही है, हाँ या ना? तो तीन रूल होते हैं। पहला cumulative sum, cumulative sum of deviation about mean, मतलब मीन से कौन सा एंट्री कितना डेविएशन पे है उसका क्यूमुलेटिव सम हमेशा जीरो होता है। पहला, मीन में कोई भी क्वांटिटी ऐड सब्ट्रैक्ट मल्टीप्लाई या डिवाइड करने पर आपके मीन में वही क्वांटिटी ऐड सब्ट्रैक्ट या मल्टीप्लाई डिवाइड हो जाती है। टोटल किसी तो सारी एंट्रीज में same quantity add subtract multiply करने पर मीन में भी वही same quantity add subtract multiply divide हो जाती है। दो अगर अलग अलग बॉक्स हैं, पहली डाटा एंट्री का mean N one X one bar है, दूसरी डाटा एंट्री का मीन एक्स टू बार है, तो उसके कॉम्बिनेशन का जो मीन होता है वो होता है N one X one bar N two X two bar by N one plus N two. क्या ये बात आप लोगों को समझ में आ रही है? बोलिए। अगर यही रिजल्ट मैं फ्रीक्वेंसी वाइज लिखूं तो ऐसा मैं कह सकता हूं कि मान लो पहली डाटा एंट्री ये रही है ना, इसमें टोटल जो एक्स आई है मतलब एक्स वन मीन है इसका, और टोटल जो एंट्री का सम है वो सिग्मा एफ आई है, और ये दूसरी डाटा एंट्री है, इसमें इसका मीन एक्स टू बार है और total sum sigma F I dash है। दोनों को जैसे ही आप कंबाइन करोगे तो जो नया वाला मीन आएगा वो आएगा पहला mean into sigma F I, दूसरा mean into sigma F I dash divided by total sum, मतलब sigma F I plus sigma F I dash, वही N one X one bar N two X two bar by N one plus N two. क्या यहाँ तक लिखा रिजल्ट सबको समझ में आ रहा है? बोलो, अरे हाँ या ना, देख लीजिए, कोई कंफ्यूजन आ रहा हो तो बताइए।
डन। अच्छा, अब ये तो भाई वही सेम कैलकुलेशन की बात है कि अगर आपके पास एन नंबर्स थे, आपने उसमें एक नंबर और ऐड किया डी, तो टोटल मीन क्या होगा, जबकि इन सारे नंबर्स का मीन एक्स बार था। तो भाई टोटल मीन निकालने के लिए आप क्या करोगे, सारे नंबर्स का सम करोगे और उसमें डी ऐड करके टोटल एन प्लस वन से डिवाइड कर दोगे, यही तो करोगे। तो भाई इनका मीन अगर एक्स वन बार है तो total sum x one bar into n हो जाएगा, उसमें डी आपने ऐड किया और एन प्लस वन से डिवाइड कर दिया। अगर आप इसको डिवाइड करोगे तो ये रिजल्ट निकल के आता है एक्स बार। भाई हम यहाँ पर एक्स बार ऐड कर दें, एक्स बार सेपरेट कर दें, तो n plus one x bar by n plus one तो एक्स बार हो गया। यानी कि इस जो पुराना वाला मीन है उसमें d minus x bar by n plus one add हो जाता है। बस ये है कहने का मतलब ये है कि जो अगर आपने सारी एंट्रीज में कोई नई एंट्रीज डी ऐड की तो उसके मीन पर जो फर्क आता है वो आता है d minus x bar by n plus one का। उसके मीन में जो फर्क आता है वो आता है d minus x bar by n plus one. आप चाहो तो ये रिजल्ट याद रखो या फिर ये, ये वाला रिजल्ट याद रखो कि नया जो मीन आएगा वो n one x one bar total sum plus d by n plus one आएगा, या फिर उसको d minus x bar by n plus one से ऐड कर दो। दोनों बातें हैं आपके पास। मेरी बात समझ?
सर इसके ऊपर सर क्या किया था सर, डी ऐड किया था सब में।
हाँ, कहाँ पे, कहाँ पे ये ना, अगर सारी एंट्रीज में कोई कांस्टेंट ऐड कर दें सारी एंट्रीज में,
तो सर इसमें और लास्ट वाले में क्या डिफरेंस है?
नहीं नहीं, इसमें क्या है, ये सारी एंट्रीज थी, एक नई एंट्री डी डाली गई तो total entries n plus one हो गई। इसमें क्या है कि हर x one plus d, x two plus d, x three plus d, x four plus d ऐसा। इसमें क्या है कि टोटल एंट्रीज थी एन, उसमें अब एक नई एंट्री डी और डाल दी गई तो टोटल एंट्रीज कितनी हो गई एन प्लस वन। ये है मतलब भाई, मतलब पहले ट्वेंटी एलिमेंट थे, अब ट्वेंटी वन एलिमेंट हो गए। इसमें क्या है, ट्वेंटी एलिमेंट है, हर एलिमेंट को डी से इंक्रीज किया गया, डी से डिक्रीज किया गया, तब इफेक्ट क्या आएगा, ये वो बात है, समझे?
Yes sir.
हम्म, क्लियर हुआ? मीन में इससे ज्यादा बड़ा वेरिएशन आपके सामने कभी नहीं आएगा। बोलिए भाई कितना,
सर फोर्टी पॉइंट थ्री, फोर्टी पॉइंट थ्री।
मतलब टोटल हंड्रेड था और उसका मीन फोर्टी दिया हुआ था, यही तो है, हाँ या ना बोलो? तो टोटल सम ये आ रहा है। अच्छा, अब प्रॉब्लम क्या है कि एक स्कोर डिस्कवर किया गया फिफ्टी थ्री, जो कि मिसरीड हो गया एट्टी three से, तो इसमें एट्टी थ्री माइनस करके फिफ्टी थ्री ऐड कर दें हम, हाँ या ना?
Thirty nine point seven.
अब ये एग्जैक्ट सम आ गया और इसको किससे डिवाइड कर दें बताओ, हंड्रेड से, तो यही आपका करेक्ट मीन आ जाएगा। देख लीजिए, कोई कंफ्यूजन आ रहा हो तो बताइए, क्या मैंने सही लिखा है? यानी अब आपका आंसर क्या आएगा, फोर्टी माइनस जीरो पॉइंट थ्री, यानी आंसर आ रहा है थर्टी नाइन पॉइंट सेवन। चेक करो, बोलो भाई,
Yes sir.
Yes sir.
यही आ रहा है ना आंसर? किसी को इसमें कोई कंफ्यूजन हो तो बताओ। समझे कि नहीं सब लोग क्या किया मैंने और क्यों किया? अरे हाँ या ना? तो पहला मीन क्या होगा? एक्स वन बार बोलो।
एटीन आ रहा है।
हाँ eleven plus seventeen plus nine plus sixteen plus twenty two by five, ये वाला मीन आएगा फिफ्टीन, और तीन का ग्रेस दिया गया तो नया वाला मीन क्या हो जाएगा? पहले वाला मीन प्लस थ्री, तो आंसर कितना आ गया? एटीन। चेक करियो क्या सही है, समझ गए भाई सब लोग? बोलिए, बोलो भाई। तो टोटल एन आपको दिया हुआ है वन थाउजेंड और एक्स बार भी आपको वन थाउजेंड ही दिया हुआ है, है ना। एन वन आपको दिया हुआ है सिक्स हंड्रेड, एन टू आपको दिया हुआ है फोर हंड्रेड और इसका एक्स वन बार आपको दिया हुआ है nine hundred, X two bar आपको कैलकुलेट करना है, ये है सिचुएशन। तो आप सीधा ये रिजल्ट लगा दो भाई, N one X one bar plus N two X two bar by N one plus N two, यही तो होगा रिजल्ट, बोलो। तो one thousand is equal to upon one thousand is equal to six hundred into nine hundred और प्लस, ये है सिचुएशन। देख लो सब लोग, यही किया ना? अरे हाँ या ना बोलो भाई, मेरी बात समझ में आ रही सबको कि नहीं बताओ? तो यहाँ से आंसर कितना आएगा बोलो, सॉल्व करके बताओ। तरीका क्लियर हुआ कि नहीं? तो इसमें क्या कर रहे हो, जो नया वाला मीन है वो आपको दिया हुआ है सिक्सटीन, सही है, और टोटल टर्म हो गए आपके पास टेन, और जो आइटम है वो एक्स टेन जिसको आपको निकालना है। तो जो न्यू मीन का मतलब हो गया वो हो गया फिफ्टीन इंटू नाइन, ये टोटल सम हो गया, इसमें एक्स टेन ऐड करके बाई टेन कर दिया गया। देख लीजिए आराम से सब लोग, यही आ रहा है कि नहीं? तो यहाँ से एक्स टेन की वैल्यू कितनी आएगी, one sixty minus one thirty five. अरे हाँ या ना, यानी आंसर ट्वेंटी फाइव आ रहा है कि नहीं बोलो?
Yes sir.
Yes sir twenty five आ रहा है।
कोई कंफ्यूजन आ रहा हो तो बताओ भाई। सिंपल सी बात है, अगर आप ध्यान से देखो तो आपको एक्स आई दिया हुआ है जीरो टू फोर एट ऐसे करके, कहाँ तक, two to the power N तक, और सबकी फ्रीक्वेंसी दी हुई है N C zero, N C one, N C two से लेके एन सी एन तक, यही तो है। देखो तो अगर आपको मीन निकालना है तो आप क्या करेंगे, sigma F I X I upon sigma F I, am I correct और नॉट? अब जैसे आप एफ आई एक्स आई करोगे तो ये R into N C R आ जाएगा। <clears throat> आर क्या, two R into N C R, अगर नहीं Two to the power R into NCR. अभी सही लिख रहा हूँ, देखो जरा, बोलो भाई। और divided by sigma F I करोगे तो सिग्मा एनसीआर आ जाएगा, यही तो आएगा। बोलो भाई सब लोग, क्या है मेरी बात सब लोगों को समझ में आ रही है? देखो जरा, आर की वैल्यू जीरो रखो, आर की वैल्यू वन रखो, आर की वैल्यू टू रखो, यही सब आएगा कि नहीं? अब आपको ये सम तो पता होता है, नहीं पता होता है। एनसीआर का सम कितना होता है? Two to the power N. और एनसीआर ए की पावर are का सम कितना होता है? One plus A to the power N. Am I correct और नॉट? तो यहाँ से ये सम आएगा three to the power N by two to the power N. अच्छा, यही आपको दिया कितना है बोलो? Three to the power N upon two to the power N is equal to seven twenty eight by two to the power N. ये और ये cancel, three to the power N is seven twenty eight, और सेवन ट्वेंटी एट को ही हम क्या लिखेंगे बोलो? थ्री टू दी पावर कितना? सेवन ट्वेंटी एट कितना हुआ भाई?
सेवन ट्वेंटी नाइन होता है सर, थ्री का six.
एक जगह जीरो भी होगा।
कितना होगा?
Sir three to the power n.
यहाँ पर एक्चुअल में एक टर्म मिसिंग है ना, वही ना, यहाँ पर एक टर्म मिसिंग है ना, two to the power zero वाला, जो कि नहीं आ रहा है एनसी जीरो के साथ। बोलो भाई, यही कहना चाह रहे होगे ना?
Yes sir.
बोलो, नहीं समझे?
Yes sir, yes.
क्योंकि उसमें जीरो से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो वो टर्म तो वैसे ही जीरो हो जाएगा, तो उसका कोई मतलब बनेगा नहीं, तो उसका सम जब निकालेंगे तो यही आ जाएगा। अभी ठीक है, देखो। हम्म, अब इसका आंसर निकालो जरा, तो three to the power N minus one ये बन जाएगा सेवन ट्वेंटी नाइन ना। सेवन ट्वेंटी नाइन को कितना लिखते हैं? Three to the power six क्या?
Yes sir, six Hundred.
Yes sir.
N की वैल्यू सिक्स आ जाएगी। हम्म, सही कह रहा है वो। तो आंसर यहाँ से कितना आ जाएगा? सिक्स। कैलकुलेशन समझ में आया कि नहीं? मुद्दे की बात ये समझाओ, क्लियर हुआ? हाँ भाई सही बात है। यहाँ पर एक टर्म इसका sum three to the power N minus one आएगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पर जब जीरो रखोगे तो वो zero into N C zero वाला तो जीरो ही हो जाएगा, एन सी वन से स्टार्ट होगा पूरा सम। बोलिए ठीक। That is called median. Median का मतलब होता है, median is the central value set of observation provide all the observation arrange in ascending और डिसेंडिंग ऑर्डर। सबसे पहले अगर आपको median निकालना है तो आप अपनी सारी एंट्रीज को या तो असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करो या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करो। जब आपकी सारी एंट्रीज असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज हो जाएँ सही है, तब आप उसका median निकाल सकते हैं। अब आपके पास अगर टोटल एंट्रीज ऑड हैं तो median n plus one by two th entry होगी। अगर सारी एंट्रीज इवन है तो n by two th entry और n by two plus one th entry को निकाल कर उसका मीन ले लिया जाएगा, यानी कि n by two th entry और n plus one th by n by two plus one th entry. मतलब अगर हमारे पास टोटल एंट्रीज सपोज, अगर हमारे पास टोटल एंट्रीज कितनी है, 19 है, तो जो हमारा मीन होगा वो टेंथ एंट्री हो जाएगी। और अगर हमारे पास टोटल एंट्री 20 है तो टेंथ और इलेवेंथ एंट्रीज को ऐड करके उसका हाफ ले लेंगे। क्या ये बात आप लोगों को समझ में आ रही है? अगर आपके पास डिस्क्रीट एंट्री है, मतलब सारी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी दी हुई, मतलब एफ आई के टर्म में दिया हुआ है, तो सारे एफ आई का सम कर दो और फिर median निकालने के लिए सेम वो जो एफ आई का सम इवन या ऑड आएगा उसके हिसाब से आप ये निकाल लोगे कि आपको कौन सी एंट्री सेलेक्ट करनी है। उसी एंट्री को लेकर उसके करस्पॉन्ड जो फ्रीक्वेंसी आ रही होगी वो आपका मीन हो जाएगा। दोनों बातें समझे कि नहीं? बोलिए। जैसे इसको हम एग्जांपल से समझाते हैं, जैसे आपको इन सारी एंट्रीज का क्या निकालना है, median निकालना। सबसे पहले इन सारी एंट्रीज को किसमें अरेंज करो, बोलो, इंक्रीजिंग ऑर्डर में। तो 3 7 5 9 11 15 17 28 28 31 43, टोटल एंट्रीज हो गई 11। 11 प्लस 1 बाई टू एथ एंट्री, यानी कि 12, ये बस सिक्स्थ एंट्री लेनी है। तो 1 2 3 4 5 6, 6 एंट्री 15 आ रही है, तो इसका median 15 हो गया। जैसे ये सारी एंट्रीज थी, इन सारी एंट्रीज को इंक्रीजिंग ऑर्डर में आपने अरेंज किया तो टोटल एंट्रीज आई 13। अब 13 प्लस 1 बाई 2 यानी कि सेवेंथ एंट्री, 1 2 3 4 5 6 7, यानी ये जो सेवेंथ एंट्री आ रही है 23, यही इसका median हो गया। मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं? अब जैसे ये 16 स्टूडेंट्स के मार्क्स थे, तो सबसे पहला काम आप इन सारे मार्क्स को किसमें अरेंज करोगे, बोलो। सी का आंसर बताइए जल्दी से। ए और बी का आंसर मैंने निकाल दिया। और इसके बाद चूँकि एन सिक्सटीन दिया हुआ है तो मीन कहाँ पर मिलेगा आपको इसमें, 16 बाई टू एथ एंट्री और 16 by two plus one th entry लोगे, हाँ या ना, और उन दोनों एंट्री को लेकर उसका हाफ कर दोगे तो आपको उसका median मिल जाएगा। मेरी बात समझ रहे हैं सब लोग कि नहीं? इंक्रीजिंग ऑर्डर में किया कि नहीं रिप्रेजेंट, बोलो। इसके बाद टोटल 16 एलिमेंट थे, तो एट्थ और नाइन्थ, अब एट्थ और नाइन्थ क्या है, 1 2 3 4 5 6 7 एट्थ 54, नाइन्थ आया 58, दोनों को ऐड करके बाई टू कर दिया गया, 56 इज द median.
समझ में आया? अच्छा फ्रीक्वेंसी वाइज चलते हैं। अगर एफ आई और एक्स आई में हमें डाटा गिवन होता, ठीक है ना, तो हम क्या करते, सारे एक्स आई को पहले इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज कर दो, तो, तो अरेंज है ही इंक्रीजिंग ऑर्डर में सारे एक्स आई, उनकी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी ले लो, सारी फ्रीक्वेंसी आ गई उसी ऑर्डर के हिसाब से, देख लो सब लोगों ने लिख ली। अब क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालो, मतलब पहली एंट्री एट टाइम्स है तो अगली एंट्री जो है वो फिफ्टीन टाइम्स है, तो टोटल कितने हो गए डाटा यहाँ तक, eight plus five twenty three, फिर twenty three plus twenty eight fifty one, फिर फिफ्टी वन प्लस आगे बढ़ते जाओ टू सेवेंटी एट, ऐसे करके पूरा ऐड करते चले जाओ, तो टोटल आपको क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी यहाँ तक मिल जाएगी। देख लीजिए, कोई कंफ्यूजन आ रहा हो तो बताइए, नहीं समझ रहे हो मेरी बात? तो आपको टोटल क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी मिल गई, कितनी आ रही है वो वन जीरो टू, वन जीरो टू आते ही उसका हाफ करो, फिफ्टी वन आ गया, हाँ है ना। अब आप देखो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी फिफ्टी वन यहाँ आ रही है, इसका मतलब जो ट्वेंटी एट तक की एंट्रीज होंगी उस तक टोटल एंट्रीज फिफ्टी वन पहुँची होंगी, तो फिफ्टी वन एंट्री की वैल्यू कितनी होगी ट्वेंटी थ्री, तो आपका जो क्यूमुलेटिव median आएगा वो कितना आ जाएगा ट्वेंटी थ्री। मेरी बात समझे कि नहीं ये बताओ भाई, नहीं समझ रहे हो? बोलो भाई, क्या ये बात समझ पाए सब लोग कि जो इसका median होगा वो कितना हो जाएगा? बोलो ट्वेंटी थ्री। ये बात कितने लोग समझे, median is twenty three? बोलो, अरे हाँ या ना, कितने लोग समझे भाई median is twenty three बताओ। क्या ये बात समझे? क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी निकाल के median कैसे निकाला? सबसे पहले सारी एंट्रीज को इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज किया आपने, अरेंज हो गई सारी एंट्रीज इंक्रीजिंग ऑर्डर में, बोलो। इसके बाद आपने क्या किया, एफ सारे एफ आई को ऐड करके क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी निकाली। अब अगर ये क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी ऑड आई तो एन बाई टू एच जो एंट्री आएगी, एन बाई टू एच मतलब fifty one, fifty one cumulative frequency यहाँ आ रहा है, तो उसके करस्पॉन्ड जो एंट्री आ रही है वो कितनी आ रही है ट्वेंटी थ्री, वही आपका median हो गया। अब सपोज ये वाला सम वन जीरो फाइव आता, सही है, तो जैसे ही ऑड आता तो प्लस वन बाई टू कर लेते, जैसे ही बाई टू करते तो एंट्री कितनी आ जाती है बताओ, वन जीरो सिक्स बाई टू मतलब फिफ्टी थ्री।
Fifty three.
अब फिफ्टी थ्री वाली एंट्री इसके अंदर आती कि नहीं सेवेंटी एट में, भाई फिफ्टी वन के बाद टोटल एंट्री जो है ट्वेंटी सेवन एंट्रीज और आ रही हैं, तो यानी कि फिफ्टी थ्री यहीं आता, तो फिफ्टी थ्री के करस्पॉन्ड अब क्या हो जाता ट्वेंटी फोर। क्या है मेरी बात समझे नहीं समझे?
Yes sir.
Yes sir.
तो कैसे आप डिस्क्रीट में, अ, ग्रुप डाटा में कैसे median निकालेंगे और इसमें, अ, अनग्रुप में कैसे median निकालेंगे, यहाँ तक आपको समझ में आया कि नहीं बोलो?
यहाँ तक आप लोगों को मीन निकालना समझ में आया कि नहीं? सॉरी क्या वो रिजल्ट देख लो। ग्रुप एंट्री में median निकालने का तरीका होता है, सबसे पहले हम डिसाइड करते हैं median क्लास। median क्लास कैसे डिसाइड करते हैं? सेम तरीका, वही n plus one by two और एन बाई टू वाला। अभी median क्लास डिसाइड करना सीखेंगे। एक बार आपने median क्लास डिसाइड कर ली, मतलब यहाँ पर हम क्या करते हैं, फर्स्ट डिसाइड करते हैं क्या, मतलब पहले वो असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर तो अरेंज करके डाटा लिख ही लेते हैं, फिर हम डिसाइड करते हैं क्या, median क्लास। अभी कैसे median क्लास उसी n plus one by two वाले मेथड से डिसाइड करते हैं। इसके बाद median क्लास जैसे ही डिसाइड हुई तो उस क्लास की लोअर लिमिट, भाई वो क्लास जैसे मान लो टेन से ट्वेंटी के बीच में है तो ten is the lower limit. F हो गई उस क्लास की फ्रीक्वेंसी, उस क्लास की मतलब टेन से ट्वेंटी के बीच में कितनी फ्रीक्वेंसी है वो हो गई एफ। एन हो गया sum of all the frequencies, जो टोटल फ्रीक्वेंसी का सम आ रहा है वो। आई हो गया विड्थ ऑफ द क्लास, मतलब टेन से ट्वेंटी के बीच में आई कितना हो गया टेन। सी हो गया cumulative frequency of the class preceding of median class, मतलब median क्लास से पहले कितनी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी आ रही थी वो। इसके बाद median का डायरेक्ट फॉर्मूला होता है L plus N by two minus C by F into I. ये फॉर्मूला आपको याद रखना पड़ेगा। एल मतलब lower limit of median class, N मतलब टोटल फ्रीक्वेंसीज का सम, सी मतलब cumulative frequency above the median class और एफ मतलब frequency of median class into I width. तो L plus N by two minus C by F into I, ये होता है ग्रुप एंट्रीज में median निकालने का फॉर्मूला। ग्रुप एंट्रीज में median निकालने का ये फॉर्मूला होता है। क्या होता है? L plus N by two minus C by F into I. सबसे पहले लेकिन क्या डिसाइड करते हैं इस एग्जांपल में, क्या है कि ग्रुप एंट्रीज दी हुई है जीरो से टेन में फोर स्टूडेंट है, टेन से ट्वेंटी में एट, ये सारी फ्रीक्वेंसीज दी हुई है, कितने स्टूडेंट कितने एंट्रीज में। सबसे पहले हमने सारी फ्रीक्वेंसीज लिख ली, इसके बाद क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी निकाली, तो पहले में तो फोर ही आएगा, four plus eight twelve, twelve plus और ट्वेल्व ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर और thirty two fifty six, fifty six और ट्वेंटी सेवेंटी सिक्स, तो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का सम आ गया फिफ्टी सिक्स, तो ये हो गया एन। अब तुरंत हम एन बाई टू करेंगे क्योंकि इवन आ रहा है ना, तो जैसे ही आप एन बाई टू करोगे इवन आने पर, अगर ऑड आएगा तो N plus one by two कर लेंगे, जैसे एन बाई टू करेंगे तो seventy six by two thirty eight, thirty eight आपका यहाँ आएगा, भाई ट्वेंटी फोर से तो आगे ही आएगा ना। इसका मतलब ये वाली जो क्लास हो गई वो क्या हो गई, median क्लास। median क्लास होते ही उसकी लोअर लिमिट एल आ गया, बोलो भाई हाँ है ना। अपर लिमिट उसकी फोर्टी हो गई, तो आई की वैल्यू कितनी हो गई बताओ, lower limit minus upper limit करेंगे तो आई आ जाएगा कि नहीं, बोलो भाई।
नहीं समझे?
Yes sir.
Ten Lower limit L मिल गया।
Yes sir.
अच्छा उससे पहले इसकी फ्रीक्वेंसी एफ और सी मतलब इस क्लास से पहले क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी वो 24 आ गया, एन की वैल्यू 74 हो गई। अब सीधा फॉर्मूला लगा दो, L plus N by two minus C by F into I, यही फॉर्मूला इन्होंने भी लगाया है, बट इन्होंने वो I one I to में लिखा। L plus N by two minus C, N मतलब टोटल, सी मतलब क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, उससे अबव वाली क्लास में, एफ मतलब उस क्लास की फ्रीक्वेंसी, एल मतलब उस क्लास की लोअर लिमिट, आई मतलब उस क्लास की विड्थ। जैसे इसको सिंप्लीफाई करोगे 4.37 आ जाएगा। दिखा कि नहीं सबको बताओ? तो ये आंसर आ गया 34.37 समथिंग। देख लीजिए, कोई कंफ्यूजन आ रहा हो तो बताइए। नहीं समझे तो कैसे डिसाइड करते हैं, समझ में आया या नहीं आया इस क्वेश्चन में सबको बोलो? ये बात क्लियर हुई कि नहीं?
Yes sir.
अगर एन टोटल फ्रीक्वेंसी का सम इवन आ रहा है तो N by two median class के लिए लेंगे, अगर टोटल क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी ऑड आ रही है तो N plus one by two लेंगे median क्लास के लिए। देख लीजिए, कोई कंफ्यूजन आ रहा हो तो बताइए। तो आप किसी भी एंट्री के लिए आप median निकाल लेंगे कि नहीं बताओ, कैसी भी टाइप की एंट्री हो तो इसमें आपको फॉर्मूला याद, याद हो जाएगा कि नहीं बताओ। L plus N by two minus C by F into I. L मतलब lower limit of median class, N मतलब टोटल फ्रीक्वेंसी का सम, सी मतलब cumulative frequency above the median class, F मतलब फ्रीक्वेंसी, सॉरी एफ मतलब frequency of the class, I मतलब विड्थ। ये सीधा फॉर्मूला लगाएँगे तो आपको median मिल जाएगा ग्रुप डाटा में, सॉरी क्लास रिप्रेजेंटेशन वाले डाटा में। इस वैसे इस टाइप का क्वेश्चन आने की गुंजाइश कम है, बट अगर आ गया तो आप आराम से सिंप्लीफाई करके सॉल्व कर लेंगे। देख लीजिए, कोई कंफ्यूजन आ रहा हो तो बताइए। आपको सबसे पहले सारी एंट्रीज डाटा में गिवन होंगे, उसमें आप उसका Mean निकाल लेंगे। Mean तो आप आराम से निकालना जानती हैं। इसके बाद आप सारी Mean के अबाउट अपनी सारी एंट्रीज का डेविएशन निकालेंगे, उन सारी एंट्रीज के डेविएशन का स्क्वायर करके उसको ऐड करेंगे और टोटल एंट्रीज से डिवाइड करके उसका रूट ले लेंगे। That is standard deviation. यही काम अगर आप यहाँ कर रहे हैं तो F I X I minus X bar का whole square by sigma F I और पूरे का रूट ले लेंगे तो आपको हमेशा Standard deviation मिल जाएगा। नहीं समझे? मतलब सारी एंट्रीज का Mean के अबाउट डेविएशन निकालो, है ना, और उनको ऐड, उसको स्क्वायर करके ऐड कर दो और टोटल एंट्रीज से डिवाइड करके उसका रूट ले लो। That is standard deviation rho, that is standard deviation rho. But ये काम हम कभी नहीं करेंगे। हम क्या करेंगे, इसका शॉर्टकट यूज करेंगे।
अब इसका शॉर्टकट देखो होता क्या है भाई। शॉर्टकट में पहले शॉर्टकट कैसे बनाया गया ये समझ लो। हमें क्या करना है, X I minus X bar का होल स्क्वायर करना है। तो अब आओ X I minus X bar का होल स्क्वायर, तो X I square X bar square two X I X bar square, sigma लगाई हुआ है, तो ये सिग्मा एक्स आई स्क्वायर का सम आ गया, ये सिग्मा एक्स बार स्क्वायर का सम आ गया, ये आ गया two times of sigma X I X bar. अच्छा एक्स बार तो कांस्टेंट है, एक्स बार स्क्वायर भी कांस्टेंट है, तो एक्स बार स्क्वायर बाहर आ गया, one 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 कितना हो गया एन। अच्छा यहाँ से टू एक्स बार बाहर आ गया, अंदर बचा एक्स आई का सम। जैसे पूरी इक्वेशन को एन से डिवाइड करोगे तो ये आ जाएगा एक्स बार स्क्वायर, एन से एन कैंसिल, ये आ गया टू एक्स बार और ये आ गया एक्स आई बाई एन, और एक्स आई बाई एन ही क्या होता है एक्स बार, तो ये बन गया टू एक्स बार स्क्वायर और ये बन गया एक्स बार स्क्वायर, तो माइनस एक्स बार स्क्वायर आ गया कि नहीं। यानी कि Standard deviation का मतलब होता है सारी एंट्रीज के स्क्वायर का sum by total entries minus X bar का स्क्वायर। सारी एंट्रीज के स्क्वायर का sum by total cumulative frequency minus X bar का स्क्वायर। बहुत बुक्स में ये रिजल्ट ऐसे लिखा मिलेगा, sigma X I square by N upon sigma X I by N का होल स्क्वायर, ये एक्स बार ही लिखा हुआ है, समझे कि नहीं। और यही रिजल्ट आपको Standard deviation निकालने में यूज करना है, यही रिजल्ट। रिजल्ट समझे कि नहीं? सारी एंट्रीज के स्क्वायर का sum by total entries minus mean के स्क्वायर का रूट, समझ रहे हो कि नहीं भाई? तो यानी एफ आई एक्स आई के स्क्वायर का सम, बोलो एफ आई एक्स आई के स्क्वायर का sum by sigma F I, वही हो गया, और सारे उसके मीन के स्क्वायर को माइनस करके उसका रूट ले लो तो आपको Standard deviation मिल जाएगा। क्या हमें Standard deviation का मतलब समझ में आया? बोलो, क्या हमें Standard deviation का मतलब समझ में आया? बताओ, बोलो। सारी एंट्रीज के स्क्वायर का sum by total entries minus mean का स्क्वायर और उसका रूट। बुक्स में ये स्टेटमेंट ऐसे लिखा मिलेगा आपको, sigma X I square by N minus sigma X I by N का whole square, that is X bar actually. बोलिए, अब एक्स बार आप निकालना सीख ही चुके हैं, सारी एंट्रीज के स्क्वायर का सम बाई टोटल एंट्रीज करके एक्स बार स्क्वायर माइनस करेंगे, रूट ले लेंगे तो Standard deviation मिल जाएगा। बोलो, अब बात आती है Variance की। तो Variance का सिंपल मतलब होता है, variance is the square of standard deviation. Variance का मतलब क्या होता है बोलो? Variance is row square, मतलब Standard deviation निकालो और उसका क्या कर दो, स्क्वायर। तो Variance सिंपल होता है Standard deviation का स्क्वायर। तो एक बार आपने Standard deviation निकाल लिया तो Variance तो आपने निकाल ही लेना है। बोलो भाई, क्या ये बात आप लोगों को समझ में आ रही है कि नहीं? तो कैसे Standard deviation निकलेगा ये बात क्लियर हुई? बोलो, कैसे Standard deviation निकलेगा ये बात क्लियर हुई? तो अब आप हमेशा Standard deviation निकालने में ये रिजल्ट लगाएँगे।
समझिए? और Variance Standard deviation निकाल लेंगे, उसका स्क्वायर कर देंगे, मतलब ये रूट हटा देंगे तो आपको Variance मिल जाएगा। ये बात कितने लोगों को क्लियर हो रही है ये बताओ। तो क्या करते हैं कि अगर हमें कोफिशिएंट ऑफ Standard deviation निकालना है तो हम क्या करते हैं, रो मतलब standard deviation by mean, rho by mean का जो रेशियो होता है उसे हम कहते हैं coefficient of standard deviation. Coefficient of standard deviation मतलब रो बाई मतलब standard deviation by its mean, समझे ना। कोफिशिएंट ऑफ Standard deviation का मतलब होता है क्या, rho by X bar. Rho मतलब Standard deviation, एक्स बार मतलब मीन, दोनों का रेशियो निकालोगे तो उसे हम कहते हैं कोफिशिएंट ऑफ Standard deviation. उसे हम क्या कहते हैं, coefficient of standard deviation, that is rho standard deviation by X bar, that is coefficient of standard deviation. ध्यान रखिएगा, coefficient of standard deviation is rho by X bar, इससे ज्यादा का मतलब नहीं है। Standard deviation आप निकाल ही लेंगे और रो बाई एक्स बार कर देंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, कोफिशिएंट ऑफ Standard deviation. क्या ये बात आप लोगों को समझ में आई नहीं आई बताओ, बोलो भाई, नोट कर लीजिएगा इसको कहीं पे। Of variation, coefficient of variation का मतलब होता है रो बाई एक्स बार, आपने कोफिशिएंट ऑफ Standard deviation निकाला ही था, उसमें 100 मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो rho by X bar into 100 is coefficient of variation. Rho मतलब Standard deviation और एक्स बार मतलब मीन, एक्स बार का मतलब होता है मीन। समझ गए कि नहीं बताओ। Coefficient of variation, coefficient of variation मतलब rho by X bar into, coefficient of variation मतलब rho by X bar into 100, coefficient of variation मतलब rho by X bar into 100, जहां पे रो मतलब Standard deviation और एक्स बार मतलब मीन। बोलिए। अब एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब आपको कई सारी डाटा एंट्रीज दी हो और सबका कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन आपके सामने हो, तो जिसका कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन, जिसका कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन क्या होता है, ज्यादा होता है, जितना कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन ज्यादा होगा आपकी डाटा एंट्री उतनी ही कंसिस्टेंट होगी। Sorry, sorry, the series having lesser coefficient of variation is said to be more consistent. Sorry, जिस, जिस डाटा एंट्री का कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन जितना ही कम होगा वही आपकी कंसिस्टेंट डाटा एंट्री होगी। ये लाइन इंपॉर्टेंट है इस पूरे सेक्शन में, इस पूरे सेक्शन की ये सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है। समझ रहे हो कि नहीं, क्या इंपॉर्टेंट लाइन है? That is The series having lesser coefficient of variation is said to be more consistent. मान लो आपको दो तीन एंट्री दी हुई है, सबका आपको कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन दिया हुआ है, तो जिसका कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन सबसे कम होगा, लेसर, जिसका कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन क्या होगा, सबसे कम होगा, वही आपकी मोर कंसिस्टेंट एंट्री होगी, ये ध्यान रखिएगा। और कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन का मतलब क्या होता है, rho by X bar into hundred. Coefficient of standard deviation rho by X bar. Standard deviation क्या होता है, रो। Standard deviation क्या होता है, रो। रो निकालने का तरीका रूट अंडर सारी एंट्रीज के स्क्वायर का sum by total entries minus X bar का होल स्क्वायर, ये रो होता है। रूट हटा दोगे तो निकल आएगा Variance, है ना, और रो बाई एक्स बार कर दोगे तो कोफिशिएंट ऑफ Standard deviation निकल आएगा। कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन चाहिए तो rho by X bar into hundred कर दोगे। जितना लेस कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन रहेगा उतना ही कंसिस्टेंट आपका डाटा रहेगा। पूरा खेल समझ गए सब? बोलो भाई। पहला कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन दिया हुआ है सिक्सटी परसेंट, तो उसको लिख दो rho one by X one bar into hundred. क्या ये बात आप लोगों को समझ में आ रही है, बताओ? और रो वन आपको दे ही रखा है ट्वेंटी वन, आराम से निकाल लो। दूसरा आपको सी वन दिया हुआ है कितना, सेवेंटी परसेंट, इसको कर दो rho two by X two bar into hundred, और रो टू आपको दिया हुआ है सिक्सटीन, तो यहाँ से आप एक्स वन बार निकाल लेंगे, यहाँ से आप एक्स टू बार निकाल लेंगे। यही आपको चाहिए ना? बोलिए भाई, नहीं समझ में आया भाई? कोई कंफ्यूजन आ रहा हो तो बताओ, बोलिए। अरे हाँ या ना? तो सिंपल कॉन्सेप्ट है, दोनों ऑब्जर्वेशन क्या मान लो, ए एंड बी मान सकते हैं कि नहीं? तो पहले Mean दिया हुआ है कितना, नाइन ना, तो नाइन का मतलब हो गया six plus seven plus ten plus twelve plus twelve plus thirteen plus A plus B, और होल डिवाइडेड बाई कितना आ जाएगा ये, एट। तो यहाँ से देखो ए प्लस बी का सम कितना आ रहा है, ट्वेल्व। चेक करिए जरा, देखो पहला रिलेशन यही आ रहा है, A plus B equal to twelve mean से। सेवेंटी टू, हाँ ठीक है, यही आ रहा देखो।
इसके बाद अगर हमें स्टैंडर्ड डेवी नहीं सॉरी Variance दिया हुआ है। Variance मतलब हमें रो स्क्वायर दिया हुआ है। रो स्क्वायर 9.25 दिया। रो स्क्वायर का मतलब हो गया सारी एंट्रीज के स्क्वायर का sum by total entries minus X bar का होल स्क्वायर। ये समझ में आया कि नहीं क्या किया मैंने? बोलो भाई। तो nine two five by hundred is equal to सारी एंट्रीज के स्क्वायर का सम करो, six square, seven square, hundred square, twelve square, twelve square, इसके बाद thirteen square, A square plus B square by eight और माइनस नाइन का स्क्वायर, मीन नाइन है ना। बोलो भाई क्या सही लिखा है मैंने? अरे हाँ या ना, देख लीजिए आराम से, कोई डाउट आ रहा हो तो बताओ। हम्म अब जरा यहाँ से दूसरी इक्वेशन बनाओ, क्या बन रही है। इसको उठा के इधर ले आओ, ऐड कर दो, तो nine twenty five plus nine into nine is eighty one ना, eighty one hundred by hundred into eight is equal to, जरा सारे स्क्वायर का सम बताना कितना आ रहा है, बोलो जल्दी से, सारे स्क्वायर का सम कितना आ रहा है देखियो।
Sir seven forty four.
Seven forty four plus A square plus B square ऐसा, और ये आ रहा है फाइव टू जीरो नाइन, देखो सही लिखा है, और इनटू बाई कितना
सर वो फोर नाइन्टी एट आएगा।
स्क्वायर का सम,
Yes sir.
Yes sir.
चलो फोर नाइन्टी एट। अपना कैलकुलेशन ध्यान रखना, मैं तो साइड कर रहा हूँ कैलकुलेशन। एक इतना कैलकुलेशन कभी कभी क्वेश्चन में आ जाएगा तो उस कैलकुलेशन के लिए तैयार रहिएगा। तो इसको अगर फोर से डिवाइड करो तो टू, और फोर से यहाँ डिवाइड करोगे तो ट्वेंटी फाइव। अब जरा ट्वेंटी फाइव से पूरा डिवाइड होगा, होना हम्म,
सर सर आपने एक ट्वेल्व स्क्वायर छोड़ दिया है।
यहाँ पर। अच्छा हाँ यार, एक ट्वेल्व स्क्वायर भी तो रहेगा। चलो वो तो तुम लोग सम करो। फोर नाइनटी एट से बढ़ जाएगा क्या ट्वेल्व स्क्वायर आते ही?
Six forty two.
Six forty two.
अच्छा सिक्स फोर्टी टू आ जाएगा। ये देखो ये कैलकुलेशन ठीक जा रहा है ना, nine zero two five into two by twenty five, twenty five से कैंसिल हो रहा है। हम्म, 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 हो तो रहा है मेरे हिसाब से ना। आ,
Sir seven twenty two.
ये सेवन ट्वेंटी टू आ रहा है।
Yes sir.
Seven twenty two, seven twenty two, हाँ सही है। थ्री सिक्सटी इसको कैंसिल करेंगे तो ये कितना आ जाएगा,
Sir A square plus B square की वैल्यू एट्टी आ रही है।
इसको इससे कैंसिल कर दो, मतलब ये बच रहा है आपका seven twenty two minus six forty two equal to A square plus B square, मतलब यहाँ से A square plus B square eighty आ रहा है ऐसा।
Yes sir.
अब ए और बी बताओ, तो अब तो ए और बी आराम से सॉल्व कर लोगे, बोलो कर लेंगे कि नहीं? बी की वैल्यू ट्वेल्व माइनस ए रख के सिंप्लीफाई कर दो। अरे बोलो भाई, बी की वैल्यू कितनी रख दो, ट्वेल्व माइनस ए, इसी को ओपन कर दो तो ए स्क्वायर प्लस कितना आ गया ये one forty four plus A square minus twenty four A equal to eighty. तो यहाँ से आ गया two A square minus twenty four A, इसको इधर ले आओ तो सिक्सटी फोर इक्वल टू जीरो, यानी A square minus twelve A plus कितना थर्टी टू। देखो यानी ए की वैल्यू Eight और एट या ट्वेल्व में से कुछ भी ले लो, नहीं एट या फोर में से ना,
Yes sir. Yes sir.
Yes sir.
तो अगर ए को एट लोगे तो बी फोर हो जाएगा और फोर लोगे तो ए उड़ जाएगा, यानी यहाँ पर जो आंसर दो एंट्रीज का है वो कितना आ रहा है एट एंड फोर। कितने लोग इस बात से अग्री है बताओ?
Yes sir.
तरीका समझे कि नहीं?
Yes sir.
बस तो मीन और Standard deviation लगा के ए और बी में दो इक्वेशन बना ली, उसी को सिंप्लीफाई करके हमने ए और बी निकाल लिया है। कैलकुलेट। चलिए <clears throat> तो इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले हमें टोटल ऑब्जर्वेशन एटीन दिए हुए हैं, ठीक है, और उनका मीन जो है, पुराना वाला जो मीन है, ओल्ड वाला मीन जो है वो दिया हुआ है सेवन, और ओल्ड वाला जो Standard deviation है, है ना, वो आपको कितना दिया हुआ है फोर ना। आपको दोनों नए निकालने हैं जबकि डाटा एंट्रीज हो तो नया मीन तो आराम से निकाल लोगे। बोलो भाई, क्या हम नया मीन आराम से निकाल लेंगे, ये बताओ मुझे। कितने लोग इस बात से अग्री हैं कि नया मीन आराम से निकल आएगा? बोलिए। अगर ट्वेल्व को ट्वेंटी वन से मिसप्लेस किया गया है तो नया वाला मीन बताओ जल्दी से, बोलो भाई जल्दी। मेथड एटीन इंटू सेवन total sum हुआ, हाँ या ना बोलो। इसमें ट्वेल्व माइनस वन करेंगे नहीं, इसमें ट्वेंटी वन माइनस करेंगे ना, और ट्वेल्व ऐड करेंगे। देख लो सब लोग, और डिवाइड बाई किससे कर देंगे? किससे करेंगे भाई? एटीन से। तो क्या ये आंसर सेवन माइनस कितना आएगा ये? नाइन बाई एटीन। तो क्या ये आंसर सिक्स पॉइंट फाइव आ रहा है? देखिए जरा,
Five. Yes sir.
Yes sir.
Six point Five नया वाला मीन आ रहा है कि नहीं? सबने सॉल्व कर लिया नया मीन? अब आइए जरा नया Standard deviation निकालो।
Yes sir.
तो जरा पुराने वाले Standard deviation के लिए अगर आप कैलकुलेशन लिखोगे, ओल्ड वाले Standard deviation के लिए क्यों लिख रहे हैं आप, जरा कैलकुलेशन बस देखिएगा, सही है ना। Standard deviation सर रो होता है, सॉरी। हम्म। इसके लिए जब आप कैलकुलेशन लिखोगे तो रूट अंडर जितने भी पुराने वाले सम नंबर्स थे उनके स्क्वायर का सम डिवाइडेड बाई एटीन माइनस जो पुराना वाला मीन था कितना था वो, कितना था भाई, सेवन, उसका स्क्वायर। यही तो होगा पहला इक्वेशन, बोलो भाई हाँ या ना। तो यहाँ से देखो अब इस, इस रिजल्ट का इंपॉर्टेंट क्या है, जैसे आप इसका स्क्वायर करोगे तो ये आएगा फोर स्क्वायर, यहाँ से इस सेवन स्क्वायर को आप ऐड करोगे इज इक्वल टू सारे स्क्वायर का सम यहाँ से निकल आएगा, बोलो भाई बाई एटीन। ये पहला रिजल्ट सबको समझ में आया। अब इसका यूज क्या है वो देखना। हो क्या रहा है, जब आप नया वाला Standard deviation निकालना चाह रहे हो तो कर क्या रहे हो भाई, सारे एंट्रीज के स्क्वायर का सम करोगे तो उसमें होगा क्या, एक्स आई के स्क्वायर का सम आएगा, उसमें ट्वेंटी वन का स्क्वायर माइनस करोगे और ट्वेल्व का स्क्वायर ऐड करोगे, ये बात समझे कि नहीं, और फिर एटीन से डिवाइड कर दोगे और जो नया वाला मीन आपने निकाला है दैट इज सिक्स पॉइंट फाइव, बोलो उसका स्क्वायर भी हटाओगे। ये समझ में आया सबको कि नहीं बताओ। अब जो ये वाला सम है वो यहाँ से निकाल के पुट कर दोगे कि नहीं बोलो, अरे हाँ या ना भाई, ये वाला सम तो आपको चाहिए होगा ना, इस वाले सम की वैल्यू इक्वेशन वन से निकाल लेंगे, निकाल लेंगे कि नहीं सब लोग बोलो, अरे बोलो भाई। सिक्सटीन प्लस फोर्टी नाइन करेंगे कितना आ जाएगा ये, सिक्सटीन प्लस फोर्टी फाइव करोगे कितना आ जाएगा ये,
Yes sir. Sixty five.
कितना आ जाएगा ये, सिक्सटीन प्लस फोर्टी फाइव करेंगे तो कितना आएगा, sixty five, sixty five into eighteen कर दो। अब यही वैल्यू उठा के यहाँ रख दो उठा के, तो sixty five into eighteen plus twelve square minus twenty one square by eighteen, और उसमें सिक्स पॉइंट फाइव का स्क्वायर कर दो माइनस। देख लो सब लोग, सिक्स पॉइंट फाइव स्क्वायर को थोड़ा और अच्छे से लिख दो तो शायद ये थर्टीन बाई टू आता है ना, ये। और अब इसी को सॉल्व करके नया वाला मीन Standard deviation निकाल दीजिए। ये नया वाला Standard deviation निकालने का तरीका समझ में आया? बोलो, सबसे पहले नया वाला मीन निकाल लिया, नए वाले मीन को यहाँ रख दिया, उसमें आपको सारी एंट्रीज के स्क्वायर का सम चाहिए तो वो सारी एंट्रीज के स्क्वायर का सम पुराने वाले Standard deviation के रिजल्ट से निकाल लिया और उसी को उठा के आपने रख दिया। अब बताओ इसका कैलकुलेशन क्या आएगा आंसर में? इससे कम कैलकुलेशन नहीं हो पाएगा, इतना आपको फास्टली कैलकुलेट करना पड़ेगा। यहाँ पर इस एक्स बार वाले रिजल्ट को ऐसे ही यूज करना है, ध्यान रखिएगा। वही दो ऑब्जर्वेशन ए और बी मान लेंगे, वहां से हो जाना चाहिए। इसका आंसर 2.5 लिख लीजिएगा। हाँ भाई, इसमें वही दो ऑब्जर्वेशन आपको निकालने हैं, उन दोनों ऑब्जर्वेशन को ए और बी मानो। जल्दी से बताओ ए और बी की वैल्यू क्या आ रही है। एक्स बार आपको दिया हुआ है सिक्स, रो आपको दिया हुआ है टू, और तीन वैल्यू दी हुई है फाइव सेवन नाइन। तो सबसे पहली इक्वेशन तो बनेगी six into five equal to five plus seven plus nine plus A plus B. देखो ए प्लस बी नाइन आ रहा है क्या? देखो दूसरी इक्वेशन बनेगी rho square equal to sigma X I square by five minus X bar का स्क्वायर। ओके, तो ये आ जाएगा four plus thirty six equal to twenty five plus forty nine plus eighty one plus A square plus B square by twenty five. दूसरा देखो A square plus B square की वैल्यू कितनी आ रही है?
Forty five sir.
A plus B nine आ रहा है कि नहीं? नहीं आ रहा है।
यस सर आ रहा है।
Yes sir.
ये कितना आ रहा है? Forty nine,
Forty five, six and three answer हो जाएगा सर।
फोर्टी फाइव। अच्छा, अब यहाँ से आंसर सिक्स और थ्री निकाल लो। ये तो समझ में आ गया होगा। दोनों को सॉल्व करके ए अगर थ्री होगा तो बी सिक्स हो जाएगा। देख लो आराम से, कैलकुलेशन समझ गए होंगे सब लोग, कोई कंफ्यूजन हो तो बताओ। अब ध्यान से ऑब्जर्व करिएगा जरा। अगर इंट्रीज एक्स आई है, ठीक है, और आपने X I plus minus D किया, सही है ना, तो जो रो होता है यानी Standard deviation वो चेंज ही नहीं होता, ये ध्यान रखिएगा। और अगर आपने सारी एंट्रीज में कोई कांस्टेंट मल्टीप्लाई या सारी एंट्रीज में कोई कांस्टेंट डिवाइड किया तो आपके रो में, आपके रो में उसी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई हो जाता है और आपके रो में उसी कांस्टेंट से डिवाइड हो जाता है।
ये ध्यान रखिएगा, समझ गए? मतलब सारी एंट्रीज में अगर कोई चीज ऐड सब्ट्रैक्ट की जाएगी तो रो में ये चेंज होता है। और एक्स बार में क्या चेंज होता है मैंने बताया था ना, क्या होता है? एक्स बार में वही क्वांटिटी ऐड या सब्ट्रैक्ट हो जाती है, एक्स बार में वही क्वांटिटी मल्टीप्लाई हो जाती है, और एक्स बार में वही क्वांटिटी, सॉरी ये गलत है, एक्स बार में वही क्वांटिटी डिवाइड हो जाती है। तो Standard deviation में भी वही क्वांटिटी, Standard deviation में वही क्वांटिटी मल्टीप्लाई और डिवाइड होती है, दिख रहा है? तो Variance में क्या होगा, उसका स्क्वायर मल्टीप्लाई डिवाइड हो जाएगा। तो अगर 20 ऑब्जर्वेशन का Variance 5 था, सारी क्वांटिटी में 2 से मल्टीप्लाई किया गया, तो नया वाला Variance क्या होगा बोलो? 2 स्क्वायर मल्टीप्लाई हो जाएगा, इसमें 20 बन जाएगा।
ट्वेंटी।
बोलो, Variance स्क्वायर होता है ना, तो 5 में बस 2 का स्क्वायर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो नया Variance कितना हो जाएगा 20। Standard deviation में X I plus minus D करने से कोई चेंज नहीं होता। क्यों? क्योंकि अगर आप सारी एंट्रीज में डी ऐड करेंगे तो एक्स बार में भी डी ऐड होगा, तो दोनों का डिफरेंस सेम रहेगा, और उसी के डिफरेंस के स्क्वायर को ही तो ऐड करते हैं और उसी को टोटल एंट्री से डिवाइड करते हैं, तभी रो निकलता है। तो एडिशन सब्ट्रैक्शन का Standard deviation पे कोई फर्क नहीं पड़ता। मल्टीप्लीकेशन और डिवीजन होने पर सेम क्वांटिटी से मल्टीप्लाई डिवाइड होते हैं। Mean में सारी क्वांटिटी में अगर आप कोई quantity add subtract multiply divide करते हैं तो Mean में वही quantity add subtract multiply divide हो जाती है। क्या है रूल हम याद रख पाएँगे बोलो? अरे हाँ या ना? क्या रूल याद रख पाओगे जल्दी बताओ, हाँ या ना? समझ में आई सबको कि नहीं आई बताओ, बोलिए। तो पहला कह रहा है कि फर्स्ट 10 नेचुरल नंबर का ये जो स्क्वायर है Variance 10 है ना, मतलब रो स्क्वायर की वैल्यू 10 दे रखी है, मतलब रो स्क्वायर इज 10, मतलब फर्स्ट एन नेचुरल नंबर का सम, मतलब आर इक्वल टू 1 से लेके 10 इंटू आर बाई 10। क्या ये बात आप लोगों को समझ में आ रही है? ये बताओ। फर्स्ट एन नेचुरल नंबर है, 1 से लेके एन तक का सम और बाई एन। देखो ये बात कितने लोगों को क्लियर हुई बोलो? अरे हाँ या ना? अच्छा, इसके बाद क्या कह रहा है, फर्स्ट एम इवन नंबर्स हैं और उनका Standard deviation दिया हुआ है, वो कितना दिया हुआ है बताओ? 16। फर्स्ट एम इवन नंबर्स का मतलब आर इक्वल टू 1 से लेके एम, इवन मतलब टू आर और बाई कितने एम होंगे एम। ये दूसरी इक्वेशन हो गई, दोनों से एम और एन निकल आएगा बताओ। एम आई करेक्ट और नॉट? एन की वैल्यू कितनी आ रही है?
सर
ओ सॉरी यार, ये तो फॉर्मूला ही गलत लगा दिया। स्क्वायर करना है ना, ओहो, सब गड़बड़ कर दिया मैंने तो। सारे स्क्वायर का सम बाई एक्स बार भी तो करेंगे ना। अरे हाँ या ना।
Yes sir.
हम्म आर इक्वल, अरे यार ये तो सब गड़बड़ सड़बड़ फार्मूला लग गया। Standard deviation नहीं, Mean का फार्मूला लगा दिया ना हमने। तो फार्मूला क्या लगाएँगे, सारे स्क्वायर का सम आर इक्वल टू वन से लेके एन बाई एन, अभी ठीक है, minus R equal to one से लेके एन आर बाई एन का होल स्क्वायर। अब ठीक है, तो देखो, और यहाँ पर भी सेम फॉर्मूला लगाओ, आर इक्वल टू वन से लेके एम टू आर का whole square by M minus R equal to one से लेके M two R by M का होल स्क्वायर। अभी ठीक तो है, देखो दोनों सॉल्व करके एम और एन निकाल लो। नहीं समझे? ये आपने Mean निकाला है कि नहीं? सारे एंट्रीज के स्क्वायर का sum by total entries minus mean. अभी ठीक है ना, वो हमने वो Mean वाला फॉर्मूला लगा दिया। हाँ अब बताओ, इसको सॉल्व तो कर लोगे? बोलो पहले क्वेश्चन कैसे सॉल्व करोगे? N into n plus one into two n plus one, तो ये शायद n plus one into two n plus one आएगा, हाँ या ना? और ये एन प्लस वन का स्क्वायर आएगा इज इक्वल टू टेन। ये पहला रिजल्ट हो गया। सही लिख रहा हूँ ना? देख लो सब लोग, अरे हाँ या ना। और ये आ जाएगा आपका फोर बाई सिक्स टू, यहाँ पे एक सिक्स भी आ रहा होगा फिर, देखो हम्म, यहाँ पे आएगा two by three M plus one two M plus one, M और एम कैंसिल, यहाँ से आएगा m into m plus one, नहीं नहीं हाँ टू बाहर, two two cancel, m into m plus one, यहाँ पर एक बाई टू भी आएगा, यहाँ पे आएगा m plus one by two, m m cancel, तो m plus one by two का स्क्वायर। चेक करियो सही लिख रहा हूँ मैं। ये दूसरी क्वेश्चन आएगी, दोनों को सॉल्व करके आप आंसर निकाल लेंगे, हो जाएगा कि नहीं बताओ। दोनों क्वाड्रेटिक बननी होंगी, दोनों से एम और एन की वैल्यू आएगी, वहाँ से एम प्लस एन निकाल लेंगे। देख लो सब लोग, आप समझे कि नहीं कैलकुलेशन? बोलो, नहीं समझे क्या?
Yes sir.
बताओ आंसर बोलो फिर, आंसर सिंप्लीफाई करके बताओ, what is M what is N. इतना कैलकुलेशन इस टाइप में करना पड़ जाएगा आपको। अरे कैलकुलेशन समझ पाए कि नहीं भाई? नहीं समझे क्या? नहीं समझ में आया तो बताओ कि सर नहीं समझे, तो मैं एन का कैलकुलेशन दिखाया ना, ये ऐसे आपने सिंप्लीफाई, ऐसे ही यहाँ से एम प्लस वन कॉमन कर लीजिएगा, इसको सिंप्लीफाई कर लीजिएगा, तो एम सेवन एन इलेवन दोनों को ऐड कर दो, आंसर कितना हो गया एटीन।
Yes sir.
तरीका समझे कि नहीं? आसान सा क्वेश्चन था और ये क्वेश्चन इस टाइप के क्वेश्चन। तो टोटल कितने ऑब्जर्वेशन है? One two three four five six seven and eight ना। तो ten into eight is equal to three plus seven plus nine plus twelve plus thirteen plus twenty plus x plus y. X plus y कितना आया बेटा? एक्स प्लस वाई यहाँ से कितना आया? कितना? फिफ्टीन आ रहा, देखो एक्स प्लस वाई कितना आ रहा? फिफ्टीन आ रहा है क्या?
तो सिक्सटीन आ रहा है।
फिफ्टीन या सिक्सटीन?
Sir sixty.
Sixteen आ रहा है, हाँ। और फिर स्टैंडर्ड Variance दिया हुआ है ना, मतलब रो स्क्वायर दिया हुआ है ट्वेंटी फाइव। रो स्क्वायर का मतलब three square seven square nine square twelve square thirteen square twenty square x square plus y square upon eight minus x bar का स्क्वायर मतलब हंड्रेड। तो ये हो गया one twenty five into eight one thousand. और ये पूरा स्क्वायर का सम कितना हो गया? हाँ भाई स्क्वायर का सम बताइए जरा। X square plus y square plus
Eight fifty two.
eight fifty two. तो x square plus y square कितना बचा?
ये सर।
One forty eight. देखो दो इक्वेशन बन गई, दोनों इक्वेशन से एक्स और वाई बताओ कितने आ रहे हैं। What is x and what is y बोलो। What is x and what is y? Hmm,
Sir x plus y का होल स्क्वायर लगा देंगे तो एक्स और वाई आ जाएँगे दोनों मल्टीप्लाई।
अच्छा एक्स और वाई अलग से ना निकालो, एक्स इंटू वाई निकालना है ऐसा। तो एक्स प्लस वाई का हो कितना आ रहा आंसर बेटा?
Fifty four.
Two x y is equal to two fifty six minus one forty eight. तो एक्स वाई की वैल्यू यहाँ से निकाल लो, one twenty eight minus seventy four, तो ये टोटल बचेगा फिफ्टी फोर। देखो
Yes sir.
Okay चलो अगला देखो जरा। अगले में क्या है कि आपको एफ आई एक्स आई की फ्रीक्वेंसी दी है और सारी एंट्रीज जो है वो जीरो से टेन के बीच में है, सही है ना। तो आपको Standard deviation बताना है। एक चीज हमेशा ध्यान रखिएगा, सारी एंट्रीज अगर जीरो से टेन के बीच में है तो जो Standard deviation है ना वो हमेशा अपर और लोअर एंट्री मतलब zero plus ten by two से छोटा या उसके बराबर हो सकता है, ये हमेशा ध्यान रखिएगा। समझ में आया? मतलब Standard deviation हमेशा किससे छोटा होता है, L one plus M one by two से, जहां पे L one and M one क्या है, are the max and min data entry, ये ध्यान रखिएगा। इससे ऊपर कभी नहीं हो सकता Standard deviation, ये एक थ्योरेटिकल स्टेटमेंट है। तो अब सोचो जीरो और टेन के बीच की सारी एंट्रीज हैं, तो इसका मतलब Standard deviation फाइव या फाइव से छोटा होगा, तो इसका मतलब Standard deviation टू हो सकता है, वन हो सकता है, सिक्स, फोर हो सकता है। क्या Standard deviation सिक्स हो सकता है? ये नहीं हो सकता। ये एक थ्योरेटिकल स्टेटमेंट था, इसी बार आया था थ्योरेटिकल में, समझ गए कि नहीं? जो आपकी लोअर एंट्री है, जो आपकी अपर एंट्री है, भाई सारी एंट्री जीरो से टेन के बीच में है तो सबसे कम जीरो ले सकते हो, सबसे ज्यादा टेन ले सकते हो, हाँ है ना। तो upper plus lower by two करोगे, वहां से आपका Standard deviation आ जाएगा। देख लीजिए, तो Standard deviation हमेशा किससे छोटा होगा, फाइव से, तो टू वन फोर हो सकता है बट सिक्स नहीं हो सकता। क्या ये बात आप लोगों को समझ में आई? बोलो, क्लियर हुआ ये स्टेटमेंट थ्योरेटिकली? बोलो। गुड। लास्ट क्वेश्चन देखिए जरा। हाँ भाई देखो,
सर सर एक बार
हाँ बेटा बोलो, एक बार बोलो भाई, एक बार क्या बता दें।
सर एक बार फिर से बता दीजिए सर फिफ्टी थ्री वाला।
फिफ्टी थ्री में कुछ नहीं है, Standard deviation का एक थ्योरेटिकल स्टेटमेंट है बेटा कि किसी भी डाटा एंट्रीज जब आप लिखते हैं तो जो भी आप वेरिएंट ले रहे हैं, मतलब X one X two X three, जितनी भी X one X two X three variant की वैल्यूज हैं, उन सारी वैल्यूज की अपर और लोअर लिमिट का सम बाई टू करेंगे, वो Standard deviation मैक्सिमम उतना हो सकता है, उससे हमेशा छोटा ही रहेगा, मतलब इस मीन को कभी पार नहीं कर सकता वो, समझ रहे हो कि नहीं? मतलब इससे बड़ा नहीं हो सकता स्टैंडर्ड। ये थ्योरेटिकल स्टेटमेंट है कि जो भी डाटा एंट्री की मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू है उसका हाफ, उनके सम का हाफ मैक्सिमम Standard deviation ले सकता है, उससे बड़ा Standard deviation नहीं हो सकता। तो ten plus zero by two five हो गया, यानी Standard deviation फाइव या फाइव से छोटा होगा, उससे बड़ा नहीं होगा, यानी टू हो सकता है, वन हो सकता है, फोर हो सकता है, बट कभी सिक्स नहीं हो सकता। तो क्या नहीं हो सकता ये पूछा गया था आपसे। ये एक थ्योरेटिकल स्टेटमेंट है केवल। समझ गए कि नहीं?
ओके सर समझ
बोलो। ये बात आप लोग समझ गए कि नहीं बताइए।
Yes sir.
अब ये वाला जरा करिए last question. Sigma X I दिया हुआ है, sigma X I mu X I minus three. अच्छा एक चीज और ध्यान देना, सारी एंट्रीज में थ्री माइनस किया गया है तो उससे मीन में क्या फर्क पड़ेगा? बोलो। सारी एंट्रीज में अगर थ्री माइनस किया गया है तो उससे मीन में क्या फर्क पड़ेगा? थ्री से माइनस हो जाएगा। तो पहले सबका मीन निकालो। अच्छा मीन निकालने के लिए करोगे क्या? I इक्वल टू वन से लेके टेन एक्स आई का sum minus five five five, ये fifty is equal to ten हो जाएगा। इसी में टेन से डिवाइड कर दो, इसी में किससे डिवाइड कर दो? टेन से। तो इसका मतलब स्टार्टिंग का मीन कितना आ गया? बोलो, सिक्स है कि नहीं ये बताओ। अरे हाँ या ना। अब सारी एंट्रीज में आपने थ्री माइनस कर दिया है तो नई वाली एंट्री का मीन कितना हो गया? सिक्स माइनस थ्री थ्री, तो म्यू की वैल्यू थ्री फिक्स हो गई। इस बात से कितने लोग एग्री करते हो बताओ? कैलकुलेशन क्लियर हुआ? मैंने क्या किया बोलो भाई, नहीं समझे? ये कैलकुलेशन क्लियर हुआ? क्या हो रहा है बताओ जल्दी से। नहीं समझ पाए क्या? अगर नहीं समझ पाए तो यहाँ से i इक्वल टू वन से लेके टेन एक्स आई निकाल लेते, वो सिक्सटी आता, उसमें आप टेन से डिवाइड कर देते। आप समझ गए कि नहीं बताओ, बोलो। और सारी एंट्रीज में थ्री माइनस किया गया है तो मीन में भी थ्री माइनस हो जाएगा। पहला पार्ट तो डन हो गया। अब बात आते हैं किसकी? Variance की। तो सारी एंट्रीज के स्क्वायर का सम आपको दिया हुआ है माइनस फाइव करके। अब ध्यान से ऑब्जर्व करिएगा भाई, i इक्वल टू वन से लेके टेन एक्स आई स्क्वायर अलग कर दो, minus ten I equal to one से लेके टेन एक्स आई अलग कर दो, देखो भाई, और plus twenty five into ten अलग कर दो, ये फोर्टी दिया हुआ है। क्या ये बात आप लोगों को समझ में आई? मैंने क्या कर दिया बोलो? अच्छा ये सम आप निकाल चुके हैं, कितना है ये बोलो? ये सम आप निकाल चुके हैं, कितना आ रहा है ये? ये सम कितना आ रहा है भाई?
सिक्सटी।
सिक्सटी, तो इसको सिक्सटी रख दो। यहाँ से i इक्वल टू वन से लेके टेन एक्स आई का स्क्वायर निकल आएगा, देखो क्या आ रहा है, forty plus six hundred minus two fifty आ गया। अब अगर हम यहाँ से रो स्क्वायर निकालना चाहें तो सिग्मा एक्स आई का स्क्वायर बाई टेन माइनस क्या करेंगे, एक्स बार जो है ओरिजिनल वाला उसका स्क्वायर माइनस कर देंगे। अच्छा डाटा एंट्री में कोई भी कांस्टेंट माइनस करने से क्या Variance की सेहत पे कोई फर्क पड़ता है?
कोई भी कांस्टेंट अगर सारी एंट्रीज से आप माइनस कर दो तो उससे Variance पे कोई फर्क पड़ता है? तो जो Variance यहाँ आएगा वही Variance यहाँ आएगा, हाँ या ना? बोलो जल्दी। जो Variance यहाँ आएगा वही Variance यहाँ आएगा कि नहीं? अरे हाँ या ना जवाब तो दो भाई।
Yes sir.
Yes sir.
इस बात से एग्री हो सब लोग कि नहीं? हाँ या ना? तो बस वही माइनस कर दो, खत्म हो गया। अब जैसे आप माइनस करोगे क्या आएगा आंसर बताओ? इसको सॉल्व करो, ये कितना आ रहा है? बाई टेन कर दो यहाँ उठा के, तो four sixty four minus twenty five, sixty four minus twenty five कितना हो गया बोलो? थर्टी नाइन हुआ कि नहीं है? और थर्टी नाइन में एक्स बार थर्टी सिक्स और माइनस कर दो तो कितना आ गया? थ्री। तो Standard deviation थ्री आ रहा है, सॉरी Variance थ्री आ रहा है, तो उसका भी Variance कितना होगा? थ्री होगा। अरे हाँ या ना बताओ।
Three.
तो आंसर इसका कितना आ गया? सी। क्या ये बात सब लोगों को समझ में आई? नहीं आई ये बताओ। क्वेश्चन की लैंग्वेज और कैलकुलेशन समझे कि नहीं बोलो? अरे हाँ या ना। क्वेश्चन की लैंग्वेज कैलकुलेशन सबको समझ में आई कि नहीं आई ये बताओ, बोलो। अच्छा, इसको, इसको कैलकुलेट करने का एक शॉर्टकट भी है मेरे पास, बताऊं क्या? देखो यहाँ पे सारी एंट्रीज में फाइव माइनस किया गया है और उसका सम निकाला गया, तो फाइव माइनस करके अगर हम इसका मीन निकाल लें तो मीन वन आएगा, और फाइव माइनस करके अगर हम इसका Standard deviation निकालें, वो सॉरी Variance निकालें, तो वो आ जाएगा फोर, फोर माइनस वन मतलब थ्री आएगा, वही थ्री सीधा आंसर हो जाएगा। क्योंकि ये चीज आपको इतनी जल्दी समझ नहीं आई होगी, इसीलिए आप ऐसे मत सोचिएगा, आप डायरेक्ट ऐसे सोचिएगा जैसे मैंने अभी आपको बताया। सबसे पहले एक्स आई का सम निकाल लेंगे, दिखा सबको कि नहीं, वहां से पूरा मीन निकाल लाएंगे, उस मीन की हेल्प से एक्स, एक्स इस वाले सम से एक्स आई स्क्वायर का सम निकाल लेंगे, उसमें X I square by ten X bar square करके माइनस करके मीन निकाल लेंगे। फिर एक्स वन में से सब में से माइनस थ्री किया गया है तो मीन में थ्री माइनस करके नया मीन निकाल लेंगे, और Standard deviation और Variance पे कोई फर्क पड़ेगा नहीं एडिशन सब्ट्रैक्शन का, वो फर्क लेंगे नहीं, बात हो गई खत्म। समझ गए कि नहीं भाई? स्टैट्स में बताइए, कोई दिक्कत आ रही हो तो बोलो,
Yes sir.
बस वही लगाना है इसमें। तो cos square theta plus sine sorry cos square beta और plus cos square theta one दिया हुआ है, इसका मतलब two cos square theta plus cos square beta की वैल्यू वन दी हुई है, सही है। और साइन स्क्वायर बीटा आपने थ्री साइन स्क्वायर थीटा पड़ा हुआ है, तो इसका मतलब कॉस स्क्वायर बीटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी?
बोलो, one minus three sine square theta आ रही है कि नहीं? यही उठा के रख दो। तो टू कॉस स्क्वायर थीटा और साथ में क्या आएगा बोलो, one minus three sine square theta equal to one. अरे हाँ या ना? तो ये और ये हो गए कैंसिल, यहाँ से टेन स्क्वायर थीटा कितना आ गया, टू बाई थ्री। तो साइन कॉस स्क्वायर थीटा पूछा गया, आंसर क्या हो गया, थ्री बाई फाइव। दिखा कि नहीं सबको थ्री बाई फाइव? बोलो, बस यही आंसर हो गया।
Yes sir.
समझ गए? कोई कंफ्यूजन आ रहा हो तो बताओ। अरे समझ गए भाई।